वो दोनों हाथों को उसके कमर के पीछे मोड़ गया था। उसके काले लुबादे में मौजूद शख्स की बॉडी का आगे का हिस्सा आलियान के सीने से टकराया। इस हसीन नौजवान ने इस काले लुबादे में मौजूद शख्स के दोनों हाथ अपने एक हाथ से ही पकड़ लिए थे और दूसरे हाथ से उसके सर से हैट हटाई। बस सर से हैट का हटना था कि लंबी घनी आबशार हवा में आज़ाद होकर फैलीं, जो उसकी पूरी कमर को ढाक गईं। वो एक लड़की है, ये देख दुकानदार भी पीछे हटे थे। अरे ये चोर तो लड़की निकला।
Welcome to our channel novels by Husny Kanwal. अस्सलाम वालेकुम लिसनर, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आपकी होस्ट लाइबा सुमैर और मैं हाजिर हुई हूं हुस्न कंवल का novel wafaeyaar की किस्त नंबर उन्नीस लेकर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तेज़ी से इस लड़की की जानिब दौड़ा। इस लड़की के सर से इस कदर खून निकल रहा था कि चेहरा और बाल सब खून आलूद हो चुके थे। फैज़ बख्श उसे मरने के लिए लटका कर चला गया था। आमन ने तेज़ी से बेड पर चढ़कर उसके पाँव पकड़े। कोई है, कोई है, नूरी! वो हलक के बल धाड़ा। नूरी उसी लम्हे कमरे में भागती हुई चली आई थी। आफिया की हालत देख उसकी भी जान निकली। जल्दी इधर आओ। आमन ने उसके पाँव नूरी को पकड़ाए ताकि सहारा मिले उसकी बॉडी को और बेड के साइड में पड़ा स्टूल उठाकर लाया। खुद स्टूल पर चढ़कर उसकी रस्सी खोली, उसके ज़ख्मी और खून आलूद जिस्म को नरमी से अपनी बाहों में लेकर नीचे उतरा। उसकी सांसें चल रही हैं, अपने लरज़ते हाथों के साथ उसकी नब्ज़ पकड़कर चेक की। फिर तेज़ी से अपनी काली शॉल उतारकर उसके वजूद से लपेट दी और उसे बाहों में भरकर बाहर की जानिब दौड़ा। जल्दी गाड़ी निकालो। इस लम्हे उसके नज़दीक सिर्फ आफिया की ज़िंदगी प्यारी थी। वो उसे गाँव के अस्पताल ले आया था मगर डॉक्टर्स ने माज़रत कर ली, ये कहकर कि यहाँ उसका ट्रीटमेंट मुमकिन नहीं, उसे किसी बड़े हॉस्पिटल में मुंतकिल कर दें। एम्बुलेंस में डॉक्टर्स के साथ उसने आफिया को शहर रवाना किया। सिर्फ यही एक तरीका था उसकी जान बचाने का। वो अपनी बहन को पढ़ने के लिए शहर भेजना चाहता था, ना कि इस हालत में। वो हमेशा सोचा करता था, इतना मामूली सा तो चेहरा है, कोई भला कैसे इस चेहरे के लिए अपनी जान दे सकता है। मगर आज उसका दिल सदाएं दे रहा था कि अगर वो इस लम्हे वहाँ होता जब उसका बाप उसकी इज्जत तार तार कर रहा था तो वो अपनी जान दे देता, मगर अपनी बहन की इज्जत पर आंच नहीं आने देता। आज उसने जान लिया था खूबसूरती दिल की होती है और इस लड़की का दिल बहुत खूबसूरत था, बहुत पाक, बहुत साफ। उसकी गाड़ी एम्बुलेंस के साथ साथ चल रही थी। ये इत्तेफाक ही था कि एम्बुलेंस के बराबर से शहरोज़ की गाड़ी गुजरी। उसने एम्बुलेंस को जाते देखा। अगर वो जानता कि इस एम्बुलेंस में कौन था तो यकीनन वो इतने पुरसुकून अंदाज में ना बैठा होता। वो घर आया तो उसने मुलाजमीन को फर्श पर खून साफ करते हुए देखा। नज़रअंदाज कर डायरेक्ट अपने कमरे की जानिब बढ़ गया। तुम्हें पता है क्या हुआ है? कनीज़ बानो अपने बेटे को देख फ़ौरन ही मसालेदार खबर की तरह बताने के लिए बेसब्री हुई। क्या? वो आमन है ना, वो तो अपने बाप दादा और चाचा से भी दो हाथ आगे निकला है। मैं तो इन्हीं को जालिम समझती थी, मगर वो तो उन सब का भी सरदार निकला। मुझे नूरी से पता चला है कि पहले तो उसने अपनी कनीज़ को पंखे से लटका के मार दिया और जब वो मरने के करीब पहुंच गई तो लोगों की नज़र में अच्छा बनने के लिए उसके बेजान जिस्म को लेकर बचाने के लिए भागा है। वाकई? आमन की शख्सियत बहुत सुलझी हुई थी, इसलिए शहरोज़ को इस जैसे शख्स से ऐसी उम्मीद ना थी। तो क्या मैं झूठ बोलूंगी? पता है कितना बड़ा सनकी है, आज तक उसने अपनी कनीज़ को कमरे से बाहर नहीं निकलने दिया था। अपनी माँ की बात सुन शहरोज़ को तरस आया था उस कनीज़ पर जिसे उसके नज़दीक उसने कभी देखा तक नहीं था। फिर तो मैं दुआ करूंगा कि अल्लाह उसका पर्दा कर दे इस दुनिया से, बस यही एक आज़ादी का रास्ता है उस बेचारी के लिए। शहरोज़ अफसुर्दा होकर गोया हुआ। किस कदर जालिम थे ये हवेली के मर्द, वो यही सोच रहा था। उसकी माँ पर किस कदर जुल्म ढाए थे, ज़हनी व जिस्मानी तशद्दुद का निशाना बनाया था।
वो कुछ नहीं भूला था, हाँ बस खामोश था, अभी ताकत नहीं थी ना लड़ने की इन लोगों से, इसलिए सही वक्त का इंतज़ार कर रहा था। वो नीचे आया तो अक्सा बेगम को रोता हुआ पाया। फ़हीम बख्श उनके सर पर खड़े बुरी तरह चीख रहा था। क्या हुआ है चाचा? सब इर्द गिर्द जमा थे। वो परेशान होकर तेज़ी से आकर पूछने लगा। क्या होना था? वो हरामजादी मेरे मुंह पर कालक पोत कर भाग गई है। फ़हीम की बात सुनते ही मानो उसे झटका लगा था। क्या? ऐसा नहीं हो सकता। उसे यकीन नहीं आ रहा था अपने कानों पर। ऐसा हो चुका है शहरोज़ बेटा, सुबह से गायब है वो करमजली। शमीम बेगम जले पर नमक छिड़कने वाले अंदाज में बताने लगी। वो तो बहुत खुश थी इस मंगनी से, फिर कैसे भाग गई? वो ज़ेरे लब बेयकीनी से बड़बड़ाया। सारे मुलाजमीन कान खोल कर सुन लो, ये बात हवेली से बाहर न निकले कि हवेली की बेटी गायब है, वरना मैं ज़ुबान गुद्दी से खींच लूंगी तुम लोगों की। शाहीन बेगम सारे मुलाजिमीन पर एक साथ निगाह डाल धमकी आमेज़ लहजे में बोली। अगर जोनी के भागने की बात गांव में खुल गई तो उनकी क्या इज्जत रह जानी थी, पूरे गांव में उनकी थू थू हो जाएगी। ये ख्याल ही उन्हें मार रहा था। अगला सीन। फैज़ बख्श चौधरी बाहर निकल। वो हसीन नौजवान लाउंज में खड़ा होकर इस नाम को लेकर ज़ोर ज़ोर से दहाड़ रहा था। उसकी आवाज़ सुनते ही सब बाहर निकल आए थे। दिमाग ख़राब हो गया है क्या अमन? अपने ही बाप को इस तरह कौन बुलाता है? तमीज़ भूल कर आ गए हो कहीं? रानी बेगम चीखते हुए सीढ़ियों से उतरी थी। फैज़ बख्श चौधरी मैंने कहा नीचे आ। रानी बेगम की बात मुकम्मल तौर पर नज़रअंदाज कर वो फिर से ऊपर की जानिब देख कर चीखा। आमन बख्श आवाज़ नीचे रखो, ये कौन सा तरीका है अपने बाप को बुलाने का? इब्राहिम बख्श चौधरी अपने कमरे से बाहर निकलकर उसकी जानिब बरहमी से आते गुस्सीले लहजे में गोया हुए। उसके यूं बुलाने पर तकरीबन सभी लाउंज में जमा हो गए थे, मगर फैज़ बख्श चौधरी अभी तक कमरे से बाहर नहीं आया था। फैज़ बख्श! आज उस पर किसी की भी आज उस पर किसी के भी बोल का कोई असर नहीं था। वो फिर चीखा। ऐसी क्या क़यामत आ गई है जो अपने बाप का नाम ले लेकर चीख रहे हो? फैज़ बख्श अपने मगरूर अंदाज में चलता हुआ कमरे से निकलकर सीढ़ियों से होता नीचे आया। वो पहले से ही जानता था कि आमन आएगा, इसलिए बहुत पुरसुकून था, बल्कि उसके चेहरे पर एक फ़ातेहाना मुस्कुराहट थी। अभी भी वो इस तैश के आलम में लाल पीले होते नौजवान के सामने खड़ा अपनी मूछों को ताव दे रहा था, जैसे न जाने कौन सा अजीम मुआरका सर करके आया हो। वो वाकिफ़ था अमन कुछ नहीं बिगाड़ सकता उसका सिवाय अपनी नाराज़गी और खफगी दिखाने के। क्यों किया आपने ऐसा? क्या बिगाड़ा था उस बेचारी ने आपका? क्यों मार दिया? क्यों क्यों मारा आफिया को? क्यों क्यों मारा? क्यों? वो पागलों की तरह हलक के बल चीख रहा था। उसका चेहरा और गर्दन सुर्ख हो रहे थे। उसकी आंखें लहू बरसा रही थी। बस उसका आफिया नाम लेना था कि शहरोज़ की आंखें हैरत से बड़ी हुईं। लगा जैसे दिल को कुछ हुआ हो। आफिया? उसे वो एम्बुलेंस याद आई थी, फिर फर्श पर बिखरा वो खून याद आया। आज तक उसने अपनी कनीज़ को कमरे से बाहर नहीं निकलने दिया था। वो जुमला याद आते ही उसकी आंखें भर आईं। तो वो आमन की कनीज़ थी, इसलिए पूरी हवेली में वो नज़र ही नहीं आती थी, जबकि कितना ढूंढती थी उसकी निगाहें कि पहले तो उसने अपनी कनीज़ को पंखे से लटका के मार दिया और जब वो मरने के करीब पहुंच गई तो लोगों की नज़र में अच्छा बनने के लिए उसके बेजान जिस्म को लेकर बचाने के लिए भागा है। ये पहले सिर्फ जुमले थे, मगर अब उसे नश्तर लगे, ऐसे नश्तर जो उसकी रूह को उससे जुदा कर रहे थे। एक कनीज़ के लिए तुम अपने बाप के सामने खड़े होकर सवाल करोगे?
फ़ैज़ बख्श बफर कर चीखे। हुआ क्या है, कोई बताएगा? इब्राहिम बख्श जो अभी तक इस पूरे मामले से मुकम्मल नाआशना थे, सख्ती से इस्तफ़सार करने लगे। आमन की कनीज़ ने खुद को पंखे से लटका लिया आज। शाहीन बेगम ने यूं मुख्तसर अंदाज़ में बयान किया जैसे ये कोई अहमियत की हामिल बात ही ना हो। एक लड़की का रेप हुआ था, मगर कोई जुर्म नहीं, किसी को सज़ा नहीं, कोई कसूरवार नहीं, हत्ता कि कोई बड़ी बात ही नहीं। और ये बात कोई आदमी नहीं कह रहा था, एक औरत बोल रही थी, गोया औरत ही औरत को मार देती है। शाहीन बेगम कहने को एक औरत थी और एक औरत दूसरी औरत की अज़मत की अहमियत को ना समझे, ये तो नामुमकिन सी बात है। मगर हाल ये है कि कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता, गोया गरीब की बेटी दुकान पे लटका मांस का टुकड़ा है। बेटे का मन ललचाया और उसने नोच लिया तो क्या हुआ? बस ये क्या हुआ ही तो हमारे मुआशरे को खा गया। कितनी ही हव्वा की बेटियां इस क्या हुआ की नज़र हो रही हैं आज। सवाल करके क्या पालूंगा मैं? सवाल करके क्या पालूंगा मैं? कौन सा वो वापस आ जाएगी? वो टूटे व बिखरे लहजे, तंज़िया व दिल जले अंदाज में मुस्कुरा कर बोल उठा। तो इतनी रात को तमाशा लगाकर हमारी नींद क्यों ख़राब कर रहे हो? वो गुस्सीले लहजे में उसका सुर्ख चेहरा देखते हुए पूछने लगे। क्योंकि दरख्वास्त करनी थी आपसे, वो नरमी से बोला। क्या? फैज़ बख्श और बाकी दीगर अफराद को इसका बदला लहजा उलझा गया था। इन रगों में आपका खून है, इसे निकाल लें। इनके साथ मेरा सांस लेना भी मुश्किल हो रहा है। मुझे घिन आ रही है खुद से, मुझे शर्म आ रही है अपने आप से। वो चाह कर भी अपने जज्बात को बिखरने से रोक नहीं पा रहा था। आफिया के साथ हुए हादसे ने उसे तोड़ के रख दिया था। क्या बकवास कर रहे हो? फैज़ बख्श चीखे। बकवास नहीं कर रहा, मेरी रगों से इस खून को निकालें, वरना मैं खुद को जान से ख़त्म कर दूंगा आज। वो सिर्फ कह नहीं रहा था, वो मार देता आज खुद को। कोई घर में जानवर भी पाले ना तो उससे मोहब्बत हो जाती है, ये एक फितरी अमल है। फिर वो लड़की तो जीती जागती ख्वाब सजाती इंसान थी, जो कभी नमाज पढ़ती नजर आती तो कभी गार्डन में फूलों को पानी देते, जो कभी बच्चों की तरह बारिश में नहाती नजर आती तो कभी बड़ों की तरह उससे बातें करते। वो किसी बच्चे की तरह ट्रीट करने लगा था उसे जब से उसके भागने की वजह को जाना था। कभी मुंह से कहा नहीं मगर उसकी फ़िक्र करता था, उसके खाने की, पीने की, कपड़ों की, जैसे कोई बच्ची पाल रहा हो। बाप और भाई जैसे हिफाजत करते हैं बिल्कुल वैसे ही हिफाजत करता था उसकी। जल्द से जल्द उसे हवेली से दूर भेज देना चाहता था ताकि कोई जानवर उसकी इज्जत पर हाथ ना डाल सके, मगर वो ना बचा सका। और ज़्यादा तकलीफ़ ये बात दे रही थी कि वो जानता था कि उसकी बहन का मुजरिम कौन है, मगर वो सब कुछ जानते हुए भी इस ज़ालिम को कुछ नहीं बिगाड़ सकता था। फिर वो कैसे ना तड़पे, कैसे ना मचले। आफिया के खून से उसके कपड़े अभी भी रंगे थे, उसका वजूद अभी भी लरज़ रहा था। आमन, क्या हो गया है तुम्हें? वो एक मामूली सी कनीज़ ही तो थी। रानी बेगम फ़ौरन ही उसका बाजू सहलाते समझाने वाले अंदाज में बोली। कनीज़ों का दौर नहीं है ये, इंसान थी वो, आम इंसान, आपकी और मेरी तरह। वो एहतजाजन चीखा। बानो उसका जुमला सुन मुस्कुरा दी कि चलो किसी के मुंह से तो सच निकला, किसी को तो याद आया इस नाइंसाफ़ी के ख़िलाफ़ बोलने का। चीखो मत, ज़्यादा इस कनीज़ से हमदर्दी हो रही है तो निकल जाओ इस घर से। इब्राहिम बख्श पीछे से पीछे से धाड़े। मैं खुद भी यहाँ रहना नहीं चाहता। वो नौजवान दांत पीसते एक एक लफ्ज़ अपने दादा की आंखों में आंखें डाल देखते भरम से गोया हुआ। अगले ही लम्हे उसने अपनी जेब से निकाल कर गाड़ी की चाबी और मोबाइल फैज़ बख्श के पाँव पर फेंके और तेज़ी से सामान मेज़ पर सजे गुलदान को उठाया।
ठुस। गुलदान पकड़ कर उसने अपने सर पर दे मारा। आमन! सबकी चीख बुलंद हुई। सबसे पहले उसकी दादी का दम निकला था, फिर माँ और बाकी सबका। सबका ही बड़ा लाडला था वो। उसकी दादी तो नज़र उतार उतार कर ही पूरी हो जाया करती थी। मरियम वहीं खड़ी थी, बहुत डर गई थी ये सब देख। लेकिन अब बहुत हद तक उसे हवेली का माहौल समझ में आने लगा था। शाहीन बेगम तेज़ी से उसकी जानिब बढ़ी तो उसने हाथ दिखाकर रोका। उसके सर से खून निकल रहा था। माना चक्कर आ गए थे, मगर वो सख्त जान बने फिर भी खड़ा था। अगले ही पल उसने नीचे ज़मीन पर पड़े कांच के टुकड़ों में से एक टुकड़ा उठाया और अपनी रग काट ली। फैज़ बख्श को उसके इतनी जुनूनी रद्द अमल की तवक्को न थी। इब्राहिम बख्श और बाकी सब फटी आंखों के साथ इस नौजवान को देख रहे थे। आमन! इब्राहिम बख्श की अपने पोते की हालत देख दर्द भरी चीख निकली, जिसे सुन वो नौजवान मुस्कुरा दिया। ये बिल्कुल वैसी ही चीख थी जैसे आमन की आफिया को पंखे से लटका देखकर निकली थी। आमन का चेहरा सफ़ेद पड़ता जा रहा था, आंखें बंद होने लगी थी। सारा गंदा खून निकल गया। वो अपने हाथ से तेज़ी से खून को बहता देख हल्का सा मुस्कुरा के बोला, अम्मी जमा कर लें इसे, इस पर फातिहा पढ़वा लीजिएगा। मर गया आमन बख्श चौधरी आज से। मैं सिर्फ आमन हूँ, आमन, और मेरा आप जैसे ज़ालिमों से कोई वास्ता नहीं, ख़ास तौर पर फैज़ बख्श चौधरी तुझसे। वो अपने बाप की जानिब खून आलूद उंगली उठाकर गोया हुआ। आमन ऐसा ना कहो, मैं मर जाऊंगी। रानी बेगम रोते हुए बोली। वो उसे रोकने की कोशिश कर रही थी मगर वो ना रुका। वो लड़खड़ाता हुआ इसी हालत में हवेली से निकल गया। इब्राहिम बख्श ने फ़ौरन ही अपने मुलाजिम को इशारा किया तो वो तेज़ी से आमन के पीछे हो लिया। आमन हवेली के मेन दरवाजे पर ही चक्कर खाकर गिर गया था। अगला सीन। वो अपनी ब्रांड न्यू कार में आकर बैठा ही था कि सामने से भागती हुई एक लड़की आई। वो बेधड़क गाड़ी के बोनेट पर चढ़ती हुई उसकी छत से होती पीछे के साइड से उतर गई। What the hell! वो देखता का देखता रह गया था। गाड़ियों का क्रेज़ था उससे दीवानगी की हद तक पागल। कोई उसकी गाड़ी को छू भी ले ये उसे बर्दाश्त नहीं था और वो लड़की तो उसकी गाड़ी के बोनट फिर छत पर डिग्गी पर अपने जूते रखती उतरी थी, वो उसे कैसे छोड़ देता। अभी वो गाड़ी से उतरता इस पर चीखने के लिए इससे कबल ही कुछ गुंडे नुमा लड़के उस लड़की के पीछे भागते हुए उसी जानिब आए। वो भी इसी लड़की की तरह उसकी गाड़ी के बोनट पर चढ़े, फिर गाड़ी की छत पर और फिर उसकी गाड़ी की डिग्गी से उतरते हुए इस लड़की के पीछे भाग गए। ये क्या चल रहा है? इन लोगों की हिम्मत भी कैसे हुई मेरी गाड़ी पर अपने गंदे जूते लेकर चढ़ने की? वो फ़ौरन ही गाड़ी से उतरकर लाल पीला होता इस लड़की और गुंडों के भागने वाली सिमत देखते हुए चीखा, मगर अब कोई फ़ायदा ना था, वो तो जा चुके थे। जाहिल! वो गाड़ी से कपड़ा निकाल कर अभी बोनट साफ कर ही रहा था कि उसका दिमाग खटका और उसे महसूस हुआ जैसे इस भागने वाली लड़की को उसने पहले भी कहीं देखा है। उसने ज़्यादा ध्यान न दिया, वैसे भी सिर्फ एक झलक ही तो देखी थी इस लड़की की। सर झटक कर दांत पीसते हुए अपनी गाड़ी साफ करने लगा। अगला सीन दो साल बाद। वो काले लुबादे में अपने सीने से डबल रोटी का पैकेट लगाए तेज़ी से भाग रहा था। तीन चार दुकानदार चोर चोर करते हुए उसके पीछे भागे चले जा रहे थे। वो डबल रोटी को ऐसे पकड़े हुए था जैसे उसमें उसकी जान बसी बच, बसी हो।
सिग्नल तोड़ता हुआ वो एक रोड से दूसरे रोड बेधड़क भागा, जैसे अपनी जान की कोई परवाह ही ना हो। उसके यूं भागने के सबब एक गाड़ी उससे टकराते टकराते बची थी। वो तो ड्राइवर ने ठीक वक्त पर टर्न ले लिया, वरना वो यकीनन उसके नीचे आ जाता। वो गाड़ी सीधी जाकर सामने दीवार से टकराई थी। वो भागे चले जा रहा था, बस भागे चले जा रहा था। डबल रोटी को सीने से लगाए अचानक वो एक ठेले से टकराया। उसके पेट पर ज़ोर से लगी थी, मगर वो ना रुका। अभी वो भाग ही रहा था कि अचानक सामने से चार हट्टे कट्टे नौजवानों ने उसका रास्ता रोका, जो ब्लैक कलर के पैंट कोट में मलबूस थे। वो पीछे भी नहीं जा सकता था क्योंकि पीछे दुकानदार खड़े थे। ब्लू जीन्स, ब्लैक शर्ट, उस पर ब्लैक कोट ज़ेब तन किए वो लड़का बहुत पुरअसरार सा लगा। उसके सर पर ब्लैक हैट थी, पाँव में जूते और चेहरे पर ब्लैक मास्क था। उसे आगे और पीछे दोनों जानिब से घेर लिया गया था। अब भागने का कोई रास्ता ही ना था। उसने डबल रोटी को मजीद अपने सीने से चिपकाया। तुम ऐसे नहीं जा सकते लड़के, तुम्हारी वजह से हमारे सर की गाड़ी का नुकसान हुआ है। इन ब्लैक कपड़ों में मलबूस में से एक बरहमी से गोया हुआ। वो अपनी जगह मुंजमिद हो गया था। उसकी कमर पर पसीने की बूंदें ढलने लगीं। उसने फ़ौरन ही अपना थूक गले में निगला था। सर। अभी वो इन चार गार्ड्स को देख ही रहा था कि वो अचानक उसके पीछे की जानिब देखते ताज़ीमन हल्का सा सर झुकाकर बोले। उसने फ़ौरन ही पलट कर देखा। सामने ब्लू पैंट कोट और अंदरूनी सफ़ेद शर्ट में मलबूस एक निहायत ही खूबसूरत नौजवान खड़ा था। इस नौजवान की डार्क ब्राउन नशीली आंखें उसी के वजूद पर गड़ी थीं। वो देखने में बहुत खूबसूरत था, इतना कि किसी को भी एक लम्हे के लिए साकित कर दे। हे यू, तुम मेरी गाड़ी को नुकसान पहुंचाकर नहीं भाग सकते। उसका लहजा बहुत कड़क था। वो काले लुबादे में मौजूद शख्स एक कदम पीछे हुआ। आलियान को महसूस हुआ कि वो घबरा गया है, मगर अगले ही लम्हे वो फुर्ती से उसकी जानिब आया और उसके सीने पर एक ज़ोरदार पंच रसीद किया। उसका इरादा धक्का देकर भागने का था, मगर आलियान फ़ौरन ही उसका हाथ पकड़ गया। ये पहली बार हुआ था कि इतनी फोर्स से मारा हुआ हाथ भी, इतनी कुव्वत से मारा हुआ हाथ भी किसी ने पकड़ लिया हो। काले लिबादे में मौजूद शख्स हैरान रह गया था, मगर अगले ही लम्हे उसने मारने के लिए दूसरा हाथ उठाया। आलियान ने वो भी तेज़ी से पकड़ लिया। शायद वो भूखा था, इसलिए ताकत भी सही तरह इस्तेमाल नहीं कर पा रहा था अपनी। आलियान ने जब उसके हाथ पकड़े तो उसे महसूस हुआ जैसे बहुत नाजुक से हों, पतले पतले। वो दोनों हाथों को उसके कमर के पीछे मोड़ गया था। उससे लड़ाई के चक्कर में डबल रोटी ज़मीन बोस हो चुकी थी। इस काले लुबादे में मौजूद शख्स की बॉडी का आगे का हिस्सा आलियान के सीने से टकराया। इस हसीन नौजवान ने इस काले लुबादे में मौजूद शख्स के दोनों हाथ अपने एक हाथ से ही पकड़ लिए थे और दूसरे हाथ से उसके सर से हैट हटाई। बस सर से हैट का हटना था कि लंबी घनी आबशार हवा में आज़ाद होकर फैली, जो इसकी पूरी कमर को ढक गई। वो एक लड़की है, ये देख दुकानदार भी पीछे हटे थे। अरे ये चोर तो लड़की निकला, लड़की होकर चोरी करता है करती है। दुकानदार एक दूसरे को देखने लगे थे कि उनकी दुकानों से रोज़ का सामान चुराने वाली एक लड़की निकली है। वो बिलोरी आंखों वाली लड़की उसे खा जाने वाली निगाहों से देख रही थी, मगर सामने खड़े शख्स ने अहमियत ना दी।
इस लड़की ने अपने पूरे वजूद में हिम्मत जमा कर आज़ाद होने की कोशिश की, मगर हो न सकी। पकड़ बहुत मज़बूत थी इस अजनबी की। इस नौजवान ने बगैर चेहरे पर कोई हैरती तास्सुर लाए इस लड़की के चेहरे से मास्क हटाया। Jota Chor? चेहरा बगौर देखते ही वो बेइख्तियार बोल उठा। अगले ही पल उसकी निगाह लड़की के जूतों पर गई। ये देख बहुत हैरान हुआ था कि वो लड़की आज भी उसी के दिए जूते पहनी हुई थी। वो गहरे सांस ले रही थी। उसकी सुराहीदार सफ़ेद गर्दन पर पसीने की बूंदें सरायत करती अलग ही नुमायां थीं, जिन्होंने आलियान की तवज्जो अपनी जानिब खुद ही मबज़ूल कर ली थी। जोनी फिर एक बार खुद को आज़ाद कराने की कोशिश में फड़फड़ाई, मगर मुकाबिल की पकड़ के आगे उसकी हिम्मत जवाब दे गई। तो तुम पेशा वाराना चोर हो? बगौर देखते हुए सवाल किया, जबकि जोनी ज़मीन बोस हुई डबल रोटी हसरत भरी निगाह से तक रही थी। तीन दिन से उसने कुछ नहीं खाया था। उसे लगा आज वो भूखी ही मर जाएगी। उसके होंठों पर पापड़ी जमी हुई थी। भागने के सबब हलक बिल्कुल खुश्क हो चुका था और सांस बुरी तरह फूल रहा था। अगले ही पल उसकी आंखों के आगे अंधेरा छाने लगा। वो आलियान को देखते ही देखते नीचे की जानिब बेसुध होकर ढलने लगी। आलियान ने फ़ौरन ही उसे ब्राइडल स्टाइल में उठा लिया था। इसे कहाँ लेकर चल दिए साहब? ये चोरनी रोज़ हमारी दुकानों से कुछ न कुछ चुरा के भागती है। इससे हमारा बड़ा हिसाब निकलता है। बगैर हिसाब किताब के इसे जाने नहीं देंगे हम। वो दुकानदार आलियान को उसे ले जाता देखते तेज़ी से एतराज़न बोले। इन लोगों की बात सुन आलियान ने अपनी बाहों में मौजूद बेहोश हुई लड़की को बगौर देखा। वो बखूबी जानता था कि वो चोरनी है। उसने देखा था कि वो डबल रोटी को कैसे पकड़े हुए थी, इसलिए अंदाज़ा लगा चुका था कि वो भूखी है। उसने मुड़कर अपने सेक्रेटरी को हल्का सा इशारा किया। उसने फ़ौरन ही इस्बात में सर हिलाया, जबकि आलियान जोनी को अपनी बाहों में लिए चल दिया था। अगला सीन, वो यूनी में अपने दोस्तों के साथ बातें करने में मशगूल कैंटीन के पास खड़ा था कि अचानक उसकी निगाह सामने की जानिब गई और फिर पलट कर आना भूल गई। लाइट ग्रीन रंग के कमीज शलवार में मलबूस वो लड़की इसी की जानिब आ रही थी। मरियम? वो शौक के मारे ज़ेरे लब बड़बड़ाया। यकीन न आया दो साल बाद वो यूनिवर्सिटी आ गई है, मगर कैसे, किसकी इजाज़त से? उसके ख़ानदान में तो बहू बेटियों को पढ़ने की इजाज़त ही नहीं है, फिर वो शहर में कैसे? उसे अपनी जानिब आता देख न जाने क्यों दिल में अजीब सी हलचल मचती महसूस हुई, जैसे दिल धक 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 कर रहा हो। उसे क्या कहेगा, क्या जवाब देगा, वो क्या पूछेगी, किस तरह समझाएगा? क्या कुछ नहीं चल रहा था दिमाग में इन तीन चार मिनटों में, मगर झटका तो तब लगा जब वो उसके बराबर से ऐसे गुजर कर चल दी जैसे उसे जानती ही ना हो। वो खासा हैरत से पलटा था। मिस चश्मिश! उसने आवाज़ दी, मगर वो ना रुकी। शाहमीर को यकीन ना आया कि वो लड़की उसे मुकम्मल इग्नोर करके चली गई है। मुझे तो आज की एपिसोड अच्छी लगी, आप लोगों को कैसी लगी प्लीज़ ज़रूर बताइएगा, अपने रिव्यू दीजिएगा, अच्छे अच्छे से कमेंट्स कीजिएगा। आज की एपिसोड मैंने थोड़ी जल्दी जल्दी पढ़ी है because मसला ये है कि मेरी थोड़ी सी तबीयत ठीक।